बिहार के हाजीपुर में इंसानियत को कलंकित करने वाली घटना सामने आई है, जहां एक तीन वर्ष की मासूम बच्ची के साथ बच्ची के अपने ही रिश्तेदार ने दुष्कर्म किया है। बताया जाता है कि तीन दिनों से पंचायत के स्तर पर मामले का निपटारा करने में लोग जो है वो जुटे हुए थे, लेकिन आज पीड़िता की माता पिता थाने पहुंच गए हैं और दुष्कर्म का मामला दर्ज कराया है। घटना जो है वो नगर थाना क्षेत्र के माजी चौक के समीप की है, जहां तीन साल की मासूम बच्ची के साथ रिश्ते के 60 वर्ष के दादा ने मासूम बच्ची के साथ दुष्कर्म किया। आरोपी पीड़िता की मां के रिश्ते में फूफा हैं, जो सभी एक शादी में शामिल होने हाजीपुर पहुंचे थे। आरोपी दादा ने बच्ची को अकेले पाकर बच्ची के साथ हैवानियत की घटना को अंजाम दिया है, जिसके बाद इस मामले को सुलझाने के लिए तीन दिनों से सामाजिक पंचायत स्तर पर कोशिश चल रही थी, लेकिन पंचायत स्तर पर इस दरिंदगी की घटना को लोगों ने सुलझा नहीं पाए और मामला शनिवार को थाने तक पहुंच गया। बताते चले कि पीड़िता मासूम बच्ची के परिजनों के द्वारा लिखित शिकायत के बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर मासूम बच्ची को मेडिकल जांच के लिए भेज दिया और इस मामले में आरोपी की गिरफ्तारी के लिए पुलिस जो है वो छापेमारी कर रही है।